हलो दोस्तों वेल्कम बेक ओन रिपब्लिक इस्टेनोग्राफी डिक्टेशन स्टार्ट होगी पास सेकेंड बाद स्टार्ट महुद्य महराष्ट्र में पालगर के गड़ चिंचले गाम में मौव लिंचिंग की गटना दो तरह के उनमादी वाइरस के रूप में उबर कर सामने आई है पहला भीड का उनमाद जिसकी कर्तूत से यह शर्मनाक गटना हुई और दूसरा सोसल मीडिया के जरिये फैलाए जाने वाला वह उनमादी वाइरस जिससे इस प्रकरण को सियासी वह मजहवी रंग देने की कोशिशे भी होती दीख रही है महाराष्ट्र सरकार की तरफ से जो बयान दिया गया है उसके अनुसार भीड ने बच्चा चोर गिरो होने के शक में दो सादूओ समेत तीनों की पीट पीट कर हत्या कर दी इस प्रकरण को लेकर सियासी गमासान इस कदर उठा है उसके अनुसार भीड ने बच्चा चोर गिरो होने के शक में दो सादूओ समेत तीनों की पीट पीट कर हत्या कर दी इस प्रकरण को लेकर सियासी गमासान इस कदर उठा है कि अखिल भारतिये अखाडा परिशद तक ने लोकडाउन खुलने के बाद सादू संतों के महाराश्ट्र कूच की चेतावनी दे दी है यह अवश्य है कि हर बार मोव लिंचिंग को लेकर दुनिया भर में शोर मचा देने वाले उन पत्रकारों, लेखकों, राजनेताओं और फिल्मकारों की इस गटना पर चुप्पी आश्चर्य जनक रही इस तरह की चुप्पी सोसल मीडिया पर चाय उन आरोपों की पुष्टी करती है कि ऐसे बुद्धी जीवियों का सोयम का नजरिया पक्षपात पून रहता है विपक्ष प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर उद्धव ठाकरे सरकार पर सवाल उठा रहा है यह बात और है कि महाराष्ट सरकार ने इस मामले में 110 लोगों को गिरफतार कर और दो पुलिस कर्मियों को निलंबित करते हुए जाच का एलान कर दिया हालं की पुलिस पर आरोप है कि उसने जो ततपरता आरोपियों की गिरफतारी में दिखाई वैसी यदि तीनों को बचाने में दिखाई होती तो यह दुरबाग्यपून गटना टाली जा सकती थी वन विवाग के गस्त कर रहे दो अधिकारी इन तीनों को भीड से बचाकर अपने दफ्तर ले आये थे जाहिर है कि इसकी इत्तिला भी पुलिस को जरूर दी गई होगी तो फिर पुलिस बिना तयारी वहां क्यों गई गटना के जो वीडियो भी बता रहे हैं कि किस प्रकार कानून के रखवाले बीड के आगे बेबस नजर आ रहे थे बच्चा चोर गिरो से जुड़े होने के शक में मौव लिंचिंग के मामले पहले भी हुए हैं इस प्रकरण में भी छेतर के आदिवासी बच्चा चोर गिरो के होने की अफवा से डरे हुए थे लेकिन लोकडाउन के दोरान इतनी बीड का सडक पर आना भी सवाल खड़े करता है बीड खुद कानून का काम करने लगे इसे किसी भी सूरत में इजाजत नहीं होनी चाहिए बड़ी चिंता ऐसे मामलों को सामपरदाइक रंग देने की है जो मुख्यमंतरी उद्दव ठाकरे के बयान में भी दिखती है दरासल सोसल मीडिया के इस्तमाल ने अफवाहों को तेजी से फैलने का काम किया है ऐसे माहोल में जब सूचना देश कोरोना संक्रमन के खतरे से एक जुट होकर मुकावला करता दीख रहा है आपसी विद्वेश नैपन पे इसका भी ध्यान रखना होगा उकसाने वाले संदेशों का आदान प्रिदान सामाजिक समर्सता को भंग करने वाला हो सकता है इस्टोप